हेलो फ्रेंड्स, नमस्ते, आदाब, सत श्री अकाल। मेरा नाम है रॉबिन और स्वागत है आपका हमारे YouTube channel Robin fashion designer में। दोस्तों, मेरे पास बहुत सारे व्यूअर्स और सब्सक्राइबर्स का एक कमेंट आ रहा है कि सर आपने पैंट बनाना तो बता दिया है, पर पैंट में एक्चुअली जो सबसे बड़ी प्रॉब्लम आती है वो आती है पॉकेट लगाने की। तो पॉकेट लगाने का कोई ईजी सा तरीका हमें बताएँ। तो दोस्तों, आज की वीडियो में मैं आपके लिए लेकर आया हूँ pantmpocket लगाने का बिल्कुल ही आसान तरीका। तो दोस्तों स्टार्ट करते हैं आज की वीडियो और सीखते हैं कुछ नया। तो फ्रेंड्स, जैसा कि आप देख सकते हो, ये मेरे पास एक पैंट है और ये है पैंट का फ्रंट वाला पार्ट और ये है इसका बैक वाला पार्ट। तो दोस्तों, अब मैं आपको बताऊंगा जब भी हम pantmpocket लगाते हैं तो पॉकेट का जो साइज़ होता है वो क्या रखना होता है। तो दोस्तों, जनरली जो पॉकेट का साइज़ होता है वो हम रखते हैं लगभग चौदह या पंद्रह इंच पॉकेट की लंबाई रखते हैं। तो ये देखिए, ये कपड़ा है मेरे पास एक्स्ट्रा। तो मैं सबसे पहले आपको पॉकेट की कटिंग बताता हूँ, पॉकेट की कटिंग किस तरीके से होती है। इसको कपड़े को मैंने कर लिया है, ये देखिए डबल इस तरह से। और डबल करने के बाद जो पॉकेट की लंबाई रख रहा हूँ दोस्तों, वो रख रहा हूँ मैं पंद्रह इंच। ये देखिए, बाकी आप ज़रूरी नहीं पंद्रह ही लेना इसको, पंद्रह की जगह आप चौदह भी रख सकते हो, तेरह भी रख सकते हो। मैं आपको जनरली एक साइज़ बता रहा हूँ, ये पंद्रह इंच मैंने इसको लिया है और इसकी जो चौड़ाई है वो लगभग छः इंच है। तो दोस्तों, सबसे पहले हम पॉकेट की कटिंग करते हैं। ये देखिए, ये मैंने एक पॉकेट काट लिया है। और पॉकेट कभी भी दोस्तों सीधा नहीं होता, इसमें इस तरह से हल्की सी शेप देनी होती है। ये देखिए, ये जो शेप होती है आपको अपनी सुविधा के अनुसार देनी है। ये इस तरह से जो होता है, इधर से हाथ डलेगा हमारा, तो ये जो इधर नीचे की तरफ ये इसका कॉर्नर आएगा। तो दोस्तों इस तरह से करता है पॉकेट। अब पॉकेट को लगाना कैसे है दोस्तों, उसके लिए दोस्तों मैं आपको ऑप्शन बताता हूँ क्या होता है। पॉकेट लगाने के दोस्तों दो तरीके हैं मेरे पास। जो सबसे एक तरीका तो वो है जो ऑलरेडी मैंने वीडियो अपलोड कर रखी है, जिसमें पैंट सिलाई की कटिंग सिलाई किस तरह से होती है उसमें आपको मिल जाएगा कि किस तरीके से हम पॉकेट लगाते हैं। उस वीडियो का जो है लिंक मैं डिस्क्रिप्शन में डाल दूंगा। और आज मैं आपको बता रहा हूँ एक पॉकेट लगाने का सबसे आसान तरीका। तो दोस्तों ये किस तरीके से लगाई जाती है, आपको पैंट के दोनों फ्रंट ये उठा लेने आगे के पार्ट्स। आपको करना क्या है दोस्तों, इस जगह से आपको दो इंच एक निशान लगाना है और इस जगह से आपको इस तरह से क्रॉस में नौ इंच एक निशान लगाना है। ये देखिए, या फिर आप सीधा भी लगा सकते हो। तो ये क्रॉस निशान मैंने इसलिए लगाया है क्योंकि ये जो मैं पॉकेट लगाने जा रहा हूँ दोस्तों, ये है क्रॉस पॉकेट और ये पॉकेट लगानी बिल्कुल आसान है। ये देखिए, ये जो मैंने निशान लगाया था, इस निशान से इस निशान को आपस में मिलाना है इस तरह से। ये दोस्तों आपको दिख रहा होगा, ये जो मैं लगाऊंगा ये लगाऊंगा क्रॉस पॉकेट। और ये क्रॉस पॉकेट लगाना दोस्तों बिल्कुल आसान है। ये देखिए, जैसे इस मैंने निशान लगाया है, सेम इसी तरीके से आपको इधर भी निशान लगा लेना है।
वही फॉर्मूला है, दो इंच का आपको इधर से रखना है और नौ इंच इधर से एक निशान लगा लें और क्रॉस में आपको इस तरह से ये निशान लगाना होता है। अब दोस्तों किस तरीके से pocket लगानी है वो जो फार्मूला बिल्कुल आसान है, मैं आपको मशीन पर बताता हूँ। दोस्तों मैं आपको एक बात और बता दूं, ये जो क्रॉस pocket होती है ये अक्सर दोनों ही तरफ लगती है। जनरली क्या होता है कि हम कई बार क्या होता है पैंट जो बनाते हैं तो उसमें एक तरफ हम चैन लगा लेते हैं और एक तरफ pocket लगाते हैं, परंतु जब भी आपने क्रॉस pocket बनानी है तो दोनों ही तरफ इसमें क्रॉस pocket लगेगी तो ही इसका लुक आता है। तो इसलिए मैंने दोनों तरफ इसमें निशान लगा दिए हैं। ये फ्रंट वाले इसके पार्ट्स हैं, ये आपको दिख रहे होंगे। इसको देखिए आपको इस तरह से सीधा कर लेना है। ये जो निशान हमेशा आपको उल्टी तरफ लगाने, ये पैंट का सीधा हिस्सा है, ये देखिए। अब दोस्तों मैं आपको बता भी देता हूँ कि किस तरीके से pocket लगानी है। तो ये देखिए आपको एक पार्ट ये उठाना है, ठीक है, और इसको रखना है बिल्कुल सीधा। और जो आपने pocket काटी थी ये देखिए, तो इस pocket को आप इसके ऊपर इस तरह से रख लें। अब फ्रेंड्स आपको दिख रहा होगा ये जो निशान लगाया था मैंने, कुल मिला के बात ये है कि pocket नीचे की तरफ है और ये जो निशान है, बस आपको करना क्या है, इस निशान पर एक सीधी सिलाई लगानी है। ये सब डिटेल मैं आपको मशीन पर बताता हूँ। तो दोस्तों जैसा कि आप देख सकते हो बिल्कुल सिंपल वे में मैंने इस पर सिलाई लगा दी है। अब ये सिलाई लगाने के बाद आपको करना क्या है दोस्तों, ये देखिए ये जो मार्जिन है सारा का सारा, इस मार्जिन के ऊपर आप इस तरह से सिलाई लगाएं। आपको समझ आ रहा होगा। देखिए ये जो सारा का सारा अंदर वाला मार्जिन है, ये मैंने जिस तरफ हमारी pocket है, pocket की तरफ सारा मैंने मार्जिन कर दिया है। अब इसके ऊपर मैं लगा रहा हूँ किनारे की सिलाई। तो दोस्तों इस तरह से किनारे की सिलाई लगा दी है मैंने। तो फ्रेंड्स आपको मैं दोबारा डिटेल में बता देता हूँ। ये देखिए ये सिलाई लगाई थी पहले, उसके बाद ये जो मार्जिन है ये सारा का सारा मार्जिन इस तरफ करते हुए, ये देखिए ये हमारा पैंट का एक पार्ट है आगे वाला, ये सारा मार्जिन मैंने इस तरफ कर दिया था, ऊपर किनारे की सिलाई लगा दी थी। अब इसके बाद दोस्तों ये जो सिलाई लगाने के बाद ये इसका जो लुक है ऐसा आ जाता है। इसके बाद दोस्तों करना क्या है, आपको एक सिलाई लगानी है इसके ऊपर। आप ये जो सिलाई लगानी है इसको या तो आप किनारे पर लगा सकते हो या फिर इसमें आधा इंच का आप मार्जिन रखते हुए इसमें सिलाई लगा सकते हो।
तो फ्रेंड्स ये सिलाई मैंने लगा दी है। अब आपको करना क्या है, ये देखिए ये जो pocket है आपको अंदर वाला पार्ट में दिखा रहा हूँ, ये ऐसे हो जाती है। अब फ्रेंड्स इसको आप लोगों ये pocket को ये देखिए जो नीचे वाली दोनों कपड़े हैं इनको आपस में इस तरह से मिलाना है और इसको आपको इस तरह से सीधा कर लेना है। ये देखिए अब आपको दोस्तों एक लुक दिख रहा होगा pocket वाला। हमने करा क्या था दोस्तों, इस जगह से दो इंच का जो निशान हमने कम लिया था, वापस आपको दो इंच वाली जगह पर एक निशान लगाना है। ये देखिए इस तरह से। तो ये जो है आसानी से हमारी इस तरह से pocket वाला एक लुक आ गया होगा, आपको दिख रहा होगा। अब फ्रेंड्स इसको किस तरह से करना मैं आपको बताता हूँ। ये देखिए बहुत आसान वे है, आपको इस जगह से एक निशान लगाना है दो इंच पर, और जितना भी आपको साइज़ रखना है pocket का अपने हाथ के अकॉर्डिंग, वैसे जनरली जो साइज़ होता है छः इंच होता है, तो आप छः इंच पर एक निशान लगा लें इस तरीके से। तो कहने का तात्पर्य मेरा ये है कि सिलाई लगेगी, देखो दोस्तों इस जगह से ये सिलाई यूँ आएगी, यहाँ तक हमारा छः इंच है, और उसके बाद दोस्तों एक सिलाई जो है हमने यहाँ से लगानी है, इसको और इसको आपस में इस तरह से बंद कर देना है। इससे क्या है कि हमारा pocket है आराम से इसमें बन जाएगा। अब फ्रेंड्स ये सिलाई लगाने से पहले आपको एक जो मेन काम है वो करना है, वो मैं आपको बताता हूँ क्या होता है। ये देखिए ये जो नीचे वाला भाग है इसका, पहले इसको बंद करना है। तो इसको बंद करना किस तरह से है, ये देखिए इसको आपने इस तरह से उठाना है और अंदर की तरफ फोल्ड करते हुए एक सिलाई लगानी है। ये सिलाई किस तरह से लगेगी मैं आपको बता देता हूँ। तो फ्रेंड्स जैसा कि आप देख सकते हो ये मैंने एक सीधी सिलाई लगाई है। अब इस जो मैंने सिलाई को लगाया है इसको इस तरीके से देखिए सीधा करना है आपको, और कैंची की मदद से आपको इसमें जो इसका कॉर्नर है इस कॉर्नर को निकाल लेना है। ये देखिए ये कॉर्नर निकल गया है। अब कॉर्नर निकलने के बाद दोस्तों इसके ऊपर भी आप चाहें तो एक सिलाई लगा सकते हैं, मैं आपको लगा के दिखा देता हूँ। तो दोस्तों ये देखिए इस तरीके से ये है जो हमारा नीचे वाला जो पार्ट है जिसमें हम हाथ डालने के बाद pocket में हमें वो स्पेस बंद चाहिए था, तो वो स्पेस को मैंने बंद कर दिया है। अब दोस्तों इसमें बिल्कुल सिंपल वे में जिस प्रकार से मैंने निशान लगाए थे आपको दिख रहे होंगे। ये देखिए अब यहाँ से हम सिलाई की स्टार्टिंग करेंगे इस तरह से। तो दोस्तों ये देखिए सिलाई लगा दी है मैंने। इस सिलाई को आपको बिल्कुल सीधा लेकर जाना है।
अब फ्रेंड्स ये देखिए, इसमें जो झोल बिल्कुल ना आए इसलिए इसको थोड़ा आप खींच के रखें और इस तरह से ये जो आपका निशान था जो मैंने लगाया था इस पर, इस निशान से आपको इसमें मिला लेना है इस तरीके से। अब दोस्तों ये जो पॉकेट है इसको ये निशान जो मैंने लगाया इस निशान तक आपको बंद करना है, सिलाई लगानी है बिल्कुल किनारे पर। ये सिलाई लगाने के बाद आपको वापस सिलाई को ले जाना है ताकि मजबूती इसको मिल सके। और इसके बाद दोस्तों आप मशीन को बाहर निकालें धागे को। फ्रेंड्स ये देखिए सब जगह से अटैच हो चुकी है, सिर्फ ऊपर से रह गई है। अब इसको भी आप इसके साथ अटैच करते हुए सिलाई लगा दें। तो दोस्तों सिलाई लगाने के बाद जो भी एक्स्ट्रा कपड़ा है इसकी कर लें आप कटिंग। याद रहे आपको इस कपड़े की कटिंग नहीं करनी है जो ये इधर से हमने एक्स्ट्रा निकाला है। इसको मैं आपको जोड़ के भी बता देता हूँ कि जब हम इसका आगे वाला फ्रंट पार्ट है और इसका राइट हैंड है, और मैं आपको जोड़ के बता देता हूँ कि जब इसका बैक वाला हिस्सा इसके साथ जुड़ेगा तो इसका लुक कैसा आएगा। तो फ्रेंड्स जैसा कि आपको दिख रहा होगा, ये देखिए पॉकेट बिल्कुल तैयार है। इसमें मैंने हाथ डाल के आपको दिखा देता हूँ। ये देखिए ये पॉकेट रेडी है बिल्कुल, नीचे से इसको मैंने बंद कर दिया था। अब दोस्तों मैं आपको ये भी बताता हूँ कि किस तरह से इसको अटैच करना है। ये पैंट का पीछे वाला पार्ट्स है, आपको करना क्या है, इसको इसके ऊपर रखा इस तरीके से, और जो भी आपको सिलाई लगानी है दोस्तों इस तरीके से सिलाई लगानी है। पर ये सिलाई एक्चुअली लगती बाद में है, क्योंकि जब भी हम पैंट बनाते हैं तो पहले इसके ऊपर बेल्ट लगाई जाती है आगे वाले हिस्से में, और पीछे वाले हिस्से में इलास्टिक लगाई जाती है। परंतु मैं आपको रफली एक थोड़ा सा फार्मूला करके बता देता हूँ कि सिलाई किस तरीके से लगेगी। देखिए दोस्तों ये आपको सिलाई दिख रही होगी, ध्यान से देखें, जो मैंने सिलाई लगाई थी ना ये वाली, तो हमें इसी सिलाई के ऊपर सिलाई लगानी है और ये सिलाई लगा के मैं आपको उसका लुक दिखा देता हूँ। तो जैसा कि दोस्तों आप देख सकते हो, ये जो साइड की सिलाई थी, इस साइड की सिलाई मैंने लगा दी है, ये भी इसका पीछे वाला भाग है और ये है इसका आगे का पार्ट्स। इस तरीके से दोस्तों ये पॉकेट इसके अंदर आसानी से लग गई है। और हमारा जो मेन मकसद था आज की वीडियो का, आपको पॉकेट लगाना ही बताना था। बाकी फुल प्रोसीजर किस तरह से पैंट की सिलाई होती है उसके लिए आप हमारी लेडीज़ पैंट की स्टिचिंग वाली वीडियो है वो देख सकते हो, उसका जो लिंक है मैं वीडियो डिस्क्रिप्शन में डाल दूंगा। तो दोस्तों मैं उम्मीद करता हूँ कि आज की वीडियो आपको पसंद आई होगी। अगर आपको वीडियो अच्छी लगती है तो प्लीज़ हमारी वीडियो को लाइक करें और प्लीज़ हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर कर हमें सपोर्ट करें। Thank you very much.